चलिए जानते हैं 10 मार्च का राशिफल आपके लिए क्या गुडलक लाता है मेश राशी, यह दिन आपका बहुत अच्छा रहने वाला है नौकरी कर रहे जातकों को, अपनी नौकरी में दिये गए कारियों को समय पर पूरा करना होगा आपको कुछ अधिकार भी सौपे जाएंगे सीनियरों का सहयोग मिलेगा व्यवसाय कर रहे जातक व्यवसाय को आगे बढ़ाने के लिए काफी प्रयास करते हुए नजर आएंगे आपकी लगन और मेहनत पर लोग गौर करेंगे और आप इसके चलते आपको कुछ वित्तियलाब मिल सकते हैं बच्चे भले ही आपका ध्यान अपनी और आकरशित करना चाहते हो लेकिन साथ ही खुशियों की वजह भी साबित होते हैं आपका ज्यादा ख्याल आपके प्रिये के लिए बेहत कीमती है यह दिन बहतरीन दिनों में से एक हो सकता है इस दिन में आपके अच्छे प्लान भविश्य के लिए बना सकते हैं लेकिन शाम के वक्त किसी दूर के रिष्टेदार के घर में आ जाने के कारण आपके सारे प्लान धरे के धरे रह सकते हैं जीवन साथी का भरपूर सहयोग मिलेगा आपको अपनी सेहत के प्रती सावधानी बरतने की जरूरत है जो रक्चाप के मरीज है उन्हें अपनी सेहत का और अधेग ध्यान रखना होगा अपनी प्रतिदिन की दिन्चर्या में कुछ बदलाव लाएंगे तो आपके लिए बहतर रहेगा मेश राशी के लिए उपाय इस राशी के जातकों को गुर्धान में देना चाहिए आप यह गुर्ध किसी भिखारी को दे सकते हैं गाई को खिला सकते हैं या किसी जरूरतमंद को दे सकते हैं लक्की कलर, लाल, लक्की नंबर, पाँच, वुरिशब राशी, ये दिन आपका बढ़िया रहने वाला है, पारिवारिक जीवन की बात करें तो सभी लोग एक साथ मिलजूल कर कार्य करते हुए नजराएंगे, जीवन साथी का भरपूर सहयोग मिलेगा, जीवन साथी को आप वरिष्ट सदस्यों की सहायता से कोई नया कार्य शुरू करा सकते हैं, नौकरी कर रहे जातक नौकरी में तरक्की पाकर काफी खुश नजराएंगे, भाए, बहनों की उच्छ शिक्षा के लिए धन का निवेश करेंगे, आप अपने आपको काफी ठका हुआ सा महसूस करें पारिवारिक समस्याइं आपको परेशान करेगी, पारिवारिक जिम्मेदारियों की अंदेखी आपको सबकी नाराजगी का केंदर बना सकती है, किसी से अचानक हुई रुमानी मुलाकात आपका दिन बना देगी, अगर आप खरीदारी के लिए निकलते हैं तो अपने बज सलाह देनी चाहिए, पुरिश राशी के लिए उपाए, इस राशी के जातकों को सफेद रंग की वस्तुए यथा तिल्क चावल आदी का दान करना चाहिए, इसके अलावा पानी में 5-7 दाने सफेद तिल्के डालकर उससनान करें, इससे अचानक आने वाले सभी संकट दू लक्की नमबर एक, लक्की कलर, सफेद, मिथुन राशी, ये दिन आपका सुखद रहने वाला है, बात करें नौकरी पेशा लोगों की तो ये दिन आपका अच्छा रहेगा, आपको अधिकारियों का सहयोग मिलेगा, आप अपने दिये गए कारियों को समय पर पूरा आज आपको किसी नई नौकरी का भी ओफर आएगा, जिसमें आए अधिक होगी, अपने विचार और उर्जा को उन कामों में लगाएं, जिससे आपके सपने हकीकत का रूप ले सकते हैं, सिर्फ ख्याली पुलाव पकाने से कुछ नहीं होता है, व्यवसाय कर रहे जातक व् पजाय केवल इच्छा करते हैं, पुराने निवेशिकों के चलते आए में बढ़ोतरी नजर आ रही है, आप में धहर्य की कमी रहेगी, इसलिए सयम बरते क्योंकि आपकी तलखी आसपास के लोगों को दूख ही कर सकती है, परिवार वालों का सहयोग मिलेगा, आप परिवा को करना काफी पसंद है, मिथुन राशी के लिए उपाए, इन्हें प्रत्येक बुधवार को गाई को हराचारा खिलाना चाहिए, साथ ही गनेश जी को दूर्वा अर्पित करे, इससे सुख सौभाग्य में व्रिद्धी होगी, लक्की नमब, आठ, लक्की कलर, हरा, करक रा हैं, उनके मान सम्मान में व्रिद्धी होगी, शिक्षा के क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी, परिवार का सहयोग मिलेगा, माता जी से आज आज आप अपने मन की बातों को सांझा करेंगे, जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर अनबन हो सकती है, लेकिन आप साथ बै इक्षा की तयारी खूब मन लगा कर करते हुए नजर आएंगे, लव लाइफ आपकी बहतर रहेगी, व्यापार कर रहे जातकों को व्यापार में काम्याभी मिलेगी, दूसरों के साथ खुशी बातने से सेहत और खिलेगी, धन आगमन के संकेत है, जरूरी कामों को समय ने और फिजूल के कामों पर वक्त जाया करना, आपके लिए घातक सिधा हो सकता है, गलत फेहमी के लंबे दौर के बाद इस शाम आपको जीवन साथी के प्यार का तोहफा नसीब होगा, सफलता प्राप्ती के लिए सपने देखना बुरा नहीं है, परन्तु हमेशा सपनों में खोई रहना आपके लिए नुकसान दायक साबित हो सकता है, करक राशी के लिए उपा यह इन्हे सूर्य को प्रतिदिन जलसे अर्ध्य चड़ाना चाहिए, इसके अलावा भगवान विश्नु को देसी घी और चावल की खिचरी का भूग लगाने से घर में साक्षात लक्ष सहयोग मिलेगा, जीवन साथी का प्यारा बरताव आपका दिन खुशनुमा बना सकता है, आपके द्वारा धन को बचाने के प्रयास में सफल हो सकते हैं, हालां कि आपको इससे घबराने की जरूरत नहीं है आपकी आर्थिक स्थिती जल्धी सुधरेगी, परिवार वालों क साथ पार्टी में सम्मिलित होंगे, जहां सभी लोगों से मेल मिलाप होगा, पिता जी से आप अपने मन की बातों को साझा करेंगे, माता जी का पैर छुकर आशीरवाद ले, पैत्रिक संपत्ती से धन लाब होगा, दोस्त आपके निजी जीवन में जरूरत से ज़्यादा जी करेंगे, आप अपने व्यवसाई को आगे बढ़ाने की थोड़ी कोशिश और करें, भागया आपका साथ जरूर देगा क्योंकि यहाँ आपका दिन है, घर के छोटे सदस्यों को साथ लेकर आप किसी पार्ग वशॉपिंग मॉल में जा सकते हैं, जहां सभी लोग काफी खुश नजराएंगे, आप अपने मन की शांती के लिए कुछ समय धार्मिक कार्यक्रमों में भी व्यस्त रहेंगे, आज के दिन अगर आप थोड़ी सी कोशिश करेंगे, तो आपका वैवाहिक जीवन विशेश दिनों में से एक हो सकता है, जीवन साथी के साथ प्यार भरे पल व्यतीत करते हुए नजराएंगे, सिंग राशी के लिए उपाए, सुबह जल्दी सनानकर ब्रहम मुहूर्ट में एक तामबे के लोटे में जलमेलाल पुश्कवलाल चंदन घिसकर मिलाएं एवम उस पानी से सूर्यदेव को अर्ध्यदे, इस से सभी बिगड़े हुए काम बन जाएंगे, लक्की कलर, पीला, लक्की नंबर, नौ, कन्या राशी, यह दिन आपका प्रसन्नता से भरा रहने वाला है, पारिवारिक जीवन की बात करें तो जीवन साथी का भरपूर सहयोग मिलेगा, घर में किसी नए महमान का आगमन होगा, जिस से परिवार में ख परेशानी का सबब बन सकता है, पारिवारिक सदस्यों के साथ सुकून भरे और शांत दिनकल लुटफले, अगर लोग परेशानीों के साथ आपके पास आए तो उन्हें नजरंदाज करें और उन्हें अपनी मानसिक शांती भंगना करने दे, शिक्षा के क्षेत्र में सफल आप अपने परिवार वालों के साथ शौपिंग मॉल वर किसी पार्क में जाएंगे, जहां सभी लोग काफी खुश नजराएंगे, स्वास्थे को नजरंदाज करने से तनाव बढ़ना संभव है, इसलिए डॉक्टरी सलाह आपके लिए बेहत जरूरी है, अपनी प्रतिद भगवान के द्वारा सुखद समाचार की प्राप्ति होगी, जिससे आपको अपनी संतान पर गर्व महसूस होगा, कन्या राशी के लिए उपाए, भगवान विश्णू का पंचाविशेक कर उन्हे तुलसी के साथ नवेद्य प्रसाद अर्पित करे, इससे सभी सोचे काम पूरे होने लगेंगे, लक्की कलर, नारंगी, लक्की नंबर, छेह, तुला राशी, यह दिन आपका बढ़िया रहने वाला है, नौकरी पेशा लोगों की बात करें तो आपको अपनी नौकरी में तरक्की के नए अफसर प्राप्त होंगे, अधिकारियों का सहयोग मिल शिक्षा के क्षेत्र में आप जो प्रयास कर रहे थे, उसमें आपको काम्या भी मिलेगी, मित्रों के द्वारा आए के काफी सारे अफसर प्राप्त होंगे, जिनसे आप धन लाप कमा कर अपनी आर्थिक स्थिती को मजबूत बनाएंगे, बिजनेस कर रहे जातक व्यवसाय में रुकी हुई योजनाओं को दोबारा से शुरू करने में व्यस्त रहेंगे, यात्रा पर भी जाने के योग बन रहे हैं, जो यात्रा आपके लिए काफी लापदायक रहेंगी, जीवन साथी का भरपूर सहयोग मिलेगा, आज आप अपने विजी जिन में से कुछ समय अ करने के संकेत हैं, जो लोग राजनीती में अपना करिय बनाना चाहते हैं, उनके लिए समय बहुत ही बढ़िया है, सभाओं को संबोधित करने का मौका मिलेगा, नए वहन का भी सुक प्राप्त होगा, आपको आपका रुका हुआ धन भी प्राप्त होगा, जिससे आप अप अपने सभी रुके हुए कारियों को पूरा करने में सफल रहेंगे, संतान के भविश्य के लिए धन का निवेश करेंगे, तुला राशी के लिए उपाए, इस राशी के जातकों को यथा संभब गुर्ण एवं गुर्ण से बने पदार्थ दान करने चाहिए, इससे घर में शांती बनी रहेगी, दामपत्य जीवन मधूर बनेगा, लक्की कलर, बैंगनी, लक्की नंबर, दो, वुरिश्चिक राशी, यह दिन आपका बहुत बढ़िया रहने वाला है, व्यापार कर रहे जातकों की बात करें तो अपने व्यापार में मंचाहल आप पाकर काफी दार होगा, नौकरी कर रहे जातकों को नई नौकरी का ओफर आएगा, जिसमें आई अधिक होगी लेकिन आपको अभी अपनी पुरानी नौकरी में ही टिके रहना बहतर है, विद्यार्थी खेल प्रतियोगिता में हिस्सा लेंगे, जिसमें उन्हें जीत हासल होगी, सेहत पर गौर करने की जरूरत है, अचानक आए खर्चे आर्थिक बोज बढ़ा सकते हैं, आपको अपना बाकी समय बच्चों के संग गुजारना चाहिए, चाहे इसके लिए आपको कुछ खास ही क्यों न करना पड़े, ऐसे लोगों से जुनने से बचे जो आपके प्रतिष्ठ को आघात पहुचा सकते हैं, अविबाहित लोगों के लिए अच्छा रिष्टा आएगा, जिससे परिवार में खुशिया भरा माहौल होगा, परिवार का सहयोग मिलेगा, बेरोजगार लोगों को अच्छा रोजगार मिलने के संकेत हैं, जो लोग घर से दूर रहकर नौक पर घूमने जाने की युजना बनाएंगे, जहां सभी लोग काफी खुश न जराएंगे, वुरिष्चिक राशी के लिए उपायक धनु संक्रांती के दिन लाल कपड़े या लाल रंग की वस्तूओं का दान करे, इससे भविश्य में आने वाले सभी संकटों का नाश होग और कोरिय में तरक्की मिलेगी, लख्की कलर, सफेद, लख्की नंबर, चार, धनो राशी, आज का दिन आपका अच्छा रहने वाला है, आप अपनी शरीर की चुस्ती फूर्ती को बनाए रखने के लिए आज का दिन खेलने में व्यतीत कर सकते हैं, आज का दिन आप अपने परिवार वालों के साथ व्यतीत करेंगे और यह सीखेंगे की पैसे को कैसे रोका जाता है, जो आपके आने वाले समय में काफी काम आएगा, आपके आकरशन और व्यक्तित्व के जरिये आपको कुछ नए दोस्त मिलेंगे, आज आपकी मुलकात आपके पुराने मित्रों से होगी, जिससे मिलकर आपको अपनी पुरानी बच्पन की यादे ताजा होंगी. प्रेम जीवन जी रहे लोगों की बात करें तो आज का दिन आपका अच्छा रहने वाला है. आप अपने प्रेमी को मन की बात बताएंगे, जिससे वह काफी खुश नजराएंगे. नौकरी क साथ साथ कोई साइट काम करने का भी फैसला लेंगे, जिससे आए में बढ़ोतरी हो सके. आज आप अपने विजी दिन में से कुछ समय अपने लिए निकालेंगे, जिसमें अपने मन पसंदीदा कार्या को करेंगे, इससे आपके मन को शांती मिलेगी. हाया एजुकेशन के लिए समय अच्छा है. जो युवा कमपटीशन की तयारी कर रहे हैं, उनकी मेहनत उनको सफलता दिलाएगी. घर में पूजा, पाठ, भजन आदी का आयोजन होगा, जिसमें सभी लोगों का आना जाना लगा रहेगा. सभी परिवार वाले मिलकर एक साथ कार्य करते हुए न कर राशी. यह दिन आपका और दिनों के मुकाबले बहतर रहने वाला है. आप में चुस्ती फूर्ती देखी जा सकती है, जिससे आप अपने रुके हुए कार्यों को पूरा करने की कोशिश करते हुए नजराएंगे. आपका स्वास्थिप पूरी तरह से आपका साथ देग सामाजिक गतिविधिया मजेदार रहेंगी, लेकिन अपने रहे से किसी के सामने उजागर ना करें. आपकी मुलाकात किसी खास दोस्त से होगी, जिसे आपका ख्याल है और जो आपको समझता भी है. जरूरी कामों को समय नहीं देना और फिजूल के कामों पर वक्त जाया कर आज आपके लिए परेशानी का कारण बन सकता है. परिवार वालों के साथ पार्टी में सम्मिलित होंगे. सभी लोगों से मिल-मिलाप होगा और किसी खास व्यक्ति से मुलाकात होगी, जो आपकी काफी मदद करेंगे. छात्र एक शहर से दूसरे शहर शिक्षा प्राप्त क करने जा सकते हैं. जो आपने पहले निवेश किया हुआ था, तो उसका पूरा फाइदा होगा. जो लोग राजनीती में अपना करिय बनाना चाहते हैं, उनके लिए समय बढ़िया है. मकर राशी के लिए उपाए, यथा संभब काले कंबल अथवा काले तिल का दान करना चा ही लोग एक साथ मिलकर कार्य करते हुए नजर आएंगे. आपके उपर परिवार की अधिक जिम्मेदारियां आ सकती हैं, जिनसे परेशान दिखेंगे. हाल ही की घटनाव से आपका मन बेचैन हो सकता है. शारीरिक और मानसिक लाब के लिए ध्यान्व योग फाइदेमंद स इनसे आप लाब कमा कर अपनी आर्थिक स्थिती को मजबूत बनाएंगे. मित्रों के साथ बाहर घूमने फिरने की भी योजना बनाएंगे. नए वहन का सुक्त राप्त होगा. अगर आपने कोई निवेश किया हुआ था, तो उसका भी आपको पूरा-पूरा फाइदा अविबाहित लोगों के रिष्टे की बात चल सकती है. माताजी को लेकर आपना निहाल घूमने जाएंगे, जहां वे काफी खुश न जराएंगे. पिताजी का पैर छूकर आशिरवाद ले. कार्यक शेत्र में काम की अधिक्ता के कारण आप थोड़ा सा परेशान अधिकारियों का सहयोग मिलेगा. आप अपने परिवार वालों के साथ कहीं बाहर घूमने फिरने जाएंगे, जहां सभी लोग काफी खुश न जराएंगे. कुम्भ राशी के लिए उपाए. प्रते दिन भगवान विश्नु के आगे दीपक जलाएं. भगवान श्रीहरी क द्वाद शाक्षर मंत्र का जब करें. इससे सभी तरह की समस्याएं दूर होंगी वजीवन में तरक्की मिलेगी. लख्की कलर, नारंगी, लख्की नंबर, नौ, मीन राशी. यह दिन आपका बढ़िया रहने वाला है. जो लोग नौकरी कर रहे हैं, अपनी नौकरी के साथ साथ कोई साइट काम करने का भी मौका मिलेगा, जिससे उनकी आय में बढ़ोतरी हो सके. कठिनायों का सामना करना पर सकता है. हिम्मत नहारे और इच्छित फल के लिए कड़ी मिहनत करेंगे. जीवन साथी के साथ परिवार की भलाई के लिए कार्य करते हुए नजराएंगे जीवन साथी से पैसों से जुड़े मुद्दे को लेकर आज बहस होने की आशनका है. आज के दिन आप घरवालों के साथ समय बिता कर काफी खुश नजराएंगे. कुवारे लोगों के लिए अच्छा रिष्टा आएगा, जैसा वह चाहते थे. जिससे परिवार में खुश रहने वाला है. आप अपनी प्रेमिका को अपने परिवार वालों से मिलवाएंगे, जिससे आपके विवाह में और देरी ना हो. मकान, प्लांट को खरीदने की योजना बना रहे थे, उसमें काम्याबी मिलेगी सेहत में पहले से सुधार होगा संतान का भरपूर सहयोग मिल विद्यार्थी मन लगाकर परीक्षा की तयारी करते हुए नजराएंगे. मीन राशी के लिए उपाए. रोजाना गायतरी मंत्र की न्यूंतम दसमाला जब करे. इससे हर मन्चाही इच्छा पूर्ण होगी. लखी कलर. हरा. लखी नंबर. एक.